हलो फ्रेंट्स मैं राज मुर्ण बात करने वाले कैसी वैक्सीन के बारे में जो महिलाओं को सर्वाइकल कैंसर से बचाने का काम करती है मतलब की जो महिलाओं में दूसरे नंबरों मेंорот कइंसरे का जार्ड का वैक्सर इंद सुझाति न मतलब की दूसरे में का सबसे अधिक होने वाना कैंसर घाल टाक विसके बैसे के अश्य वारेवग करने वाले जिसमें वह साथी है यह कहां पर अव्रेबल करते हैं, किस उम्र महिला और कार्टी पर भी यूलेटेड जनकारी जनकारी हैं आज यह जान लेते हैं कि जो पिंपार में इसके लिए जीमिदार इसा वायरस है वेक्टिरिया है जो जीमिदार होता है जिसको हम बोलते हैं HPV इसका अगर फुल फरम देखें तो इसको बोलते हैं हुमन पैपिलोमा वायरस तो यह जो हुमन पैपिलोमा वायरस होता है यह सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जिमिदार होता है महिलाओं में होने वाले सर्वाइकल कैंसर के लिए तो जो यह HPV वैक्सीन होती है यह इसी के नाम पर भी बढ़ाई गई है जो महिलाओं को एक तरह से प्रिवेंशन प्रवाइड करती है मतलब बचाव करती है कि उनको सर्वाइकल कैंसर ना हो लेकिन अगर इसको महिला सही समय पे लगवाती है तभी यह काम करता है तो अगर हम इसके टाइम डिलेसन की बात करें तो जो भी नौ से लेके नौ साल से बीच में यह वैसिन लग सकती है अब इसकी जो टाइम डिलेसन होती है वो अलग अलग होती है एज के हिसाब से तो यहां पे जो नौ से लेके पंदर साल की फीमेर्स होंगी उनमें अगर हम बात करें कि जो हुआ है उसकी कितनी डोज लगेगी तो नो से पंदर साल की फीमे प्लस है तो फिर कितनी डोज लगेगी अब यहां पर बात करें कि दूसरे वैसिन के बीच में कितना इंटरबर होना चाहिए क्योंकि जैसे अगर कोई बच्चा है जन्म लेता है तो उस दुराण जब हम उसका इमेलाजेशन करवाते हैं तो कुछ ऐसी वैक्सी जिनका टाइम डिरेशन फिक्स होता है जैसे कि एड़वर्ट बीसे जीड लगवाते हैं फिर डेढ़ महिने पर फिर नौ महिने पर तो इस तरह से कहें टाइम डिरेशन होती है कि कब कौन सी वै बीच में है और माल जी कि फर्स्ट रोज ले रही है यहां पर फर्स्ट रोज ले रही है तो फर्स्ट रोज से लेके अब जो यह सेकेंड डोज होगी इसके बीच कितना अंतर होना चाहिए तो फर्स्ट रोज से लेके सकेंड डोज के बीच में कम से कम कम से कम फाइफ मंत का अंतर कर दो जाहिए अब जैसे अब एकजामपल के तो बे सिटी के कि कुह कर आखर असी लड़की है जो दस साल तीन महिने की है और उस दौरान उसने एच वीवी का फॉच डोज दिया तो अब सिकेंड डोज उसको कब लगेगी हमने यहां पर देखा कि सिकेंड डोज उसको आफर फाइक मन लग रही है heh क्योंकि दोनों के वीचिपे पांच महिने अकमस को मन न चीए तो अब पहली डोज उसने डस साल तीन महिने पर ली है तो गब लेगी तो दूसरी डोज कि विमर्लों कि इसके और ग्रेंगी तो आगा किसी भी फिमर्लों कि अगर कोई भी महिना है जो ऑने साल तीन महीने की है और उसमें फर्स्ट डोज एच्पीव वैक्सिन की ले तो अब सिकेंड डोज कब लेगी तो जब यह पंदरा साल की उपर की जो फीमेज होती है उनमें टाइम डिरसन की चेंज हो जाता है तो पहली डोज से लेके दूसरे डोज जो सेकंड डोज होगी इस के बीच में कम से कम 4 वींग एक महीने पे दूसरी डोज उसको चांटिनो की जाएगी मतलब 17 साल चार महीने पे उसको सेकंड डोज एच पीवी की लगेगी क्योंकि फॉर्ट से लेके सेकंड डोज की बीज में चार सप्ता या फिर एक महीने कहीं अंतरम को रखना है वहीं पे अब सेकंड डोज ती कंप्लिट हुई तो सत्रह साम चार महीने पे अब जब थर्ड डोज लेनी होगी तो कम लेगी तो अगर हम यहां पे थर्ड डोज की बात करें थर्ड डोज तो थर्ड डोज कम लगेगी तो सेकंड से लेके थर्ड डोज के बीज में कम से कम 12 वीक 12 वीक कहे या पे 3 मंत कहें इतना अंतर होना चीए, मतलब 3 महिने का अंतर होना चीए 2nd डूर से लेंकर 3rd दूर ओश के बीच में तो उसने कम लिया 17 साल 4 महिने पे लिया तो अब उसमें हमको 3 महिने फिर्जाइड करने होगे तो अगर इसमें हम 3 महिने और ऐड कर देते हैं तो 4-3-7 मतलब कि 17 साल 7 महीने पे जो फीमेल होगी उसको थर्ड डोज लगेगा उसको थर्ड डोज HPV का लगेगा तो यह क्लियर हो गया कि जो भी महिला जो भी फीमेल 15 साल से प्लस की है और अगर वो HPV की वैक्सिन लगाना चाहती है तो उनको 3 डोज लगेगी पहली डोज है आप जिस उम्र में लीजिए होगर पचीछ साल में भी ले रही है तो यही रूटीन रहेगे कि फर्च डोज लगने के बाद सेकhouse कर लगेगी एक महीने के बाद लगेगी और फर्ड इंट ती मीने- लगती कवर कांपय है तो आप अगर इसको चाहें तो बाहिंमे लगव लगवा सकती है अगर कमर की बात करें तो कोले में लगती है तो आयम लगती है मतलब इंट्रा मस्गलर लगती है नेशिस में और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात की जो यह इस वीव वैक्सिन यह सिर्फ और सिर्वाइकल कैंसर से ही नहीं बचाती बल्कि अदर कुछ ऐसे कैं कैंसर होते हैं उनसे भी आपको प्रोटेक्शन प्रवाइड करती है जैसे कि माउठ फ्रोट नेक का कैंसर होता है इन सबसे भी यह इक तरह से आपको सुरच्छा प्रदान करती है अब यहां पर जो एच्वीव वैक्सिन होती है यह आपके अंदर ऐसे इम्मुनिटी जनरे क्योंकि कुछ ऐसी भी चीज़े होती हैं जिसके लिए हम खुद जिम्मेदार होते हैं हमारी कुछ ऐसे बैन हैविट्स होती हैं जिसकी वजह से हम रोगों को नहीं होतार दे देते हैं जिस तरह से जब बच्चा जन लेता है तो हम उसको वैक्सिन कर दिलवाते हैं जिसको जैसे BCG लगवाते हैं एडवर्थ की फ्यूचर में उसको ट्यूबर क्लोसिस की विमारी ना हो लेकिन इस पात की 100% स्यूर्टी नहीं होती कि बैसी लगने के बाद फ्यूचर में बच्चे को ट्यूबर क्लोसिस नहीं होगा कुछ बच्चों में वह भी जाता है तो यह डिप सब्सक्राइब के बारे आपको डिटेल में जानना है तो आप इसकी वीडियो देख सकते हैं मैंने बहुत ही डिटेल में बताया हुआ है फिराल आज की वीडियो से आपको यह पता चल गया होगा कि अगर आप ऐसी फीमेल है जो 9-15 साल के बीच में सफ़र कर रही है या फि इसकी बारे तो यह लगभग लगभग दो हजार से लेकर चाहर हजार के बीच में इसकी फोस्टेट आप अब इसकी बीच में जागर के फिर आगर आपको किसी भी तरह कोई डाउट है तो आप मुझे कमें बॉक्स में कमें करके बहुत सकते हैं मैं 100% इसके रिप्राइदे आपको किसी बीचित से्टा उन्होंत्स